बिहार से अगले कॉलर हैं नंदन कुमार, स्वागत है आपका।
जय हिंद मैम।
जय हिंद, बताइए।
मैम मेरा नाखून जो है ना पूरा काला काला हो गया है मैम। वो जब भी निकलता है तो काला ही निकलता है और दर्द देता है मैम।
उम्र क्या है आपकी?
उम्र बाईस साल है मैम।
ठीक है जी।
तो देखिए, इस नाखून पर रात में सोते समय एक आता है कैस्ट्रॉल ऑयल, जिसे अरंडी का तेल भी कहते हैं। कॉटन पे लप में लगा के ये तेल बांध बांध लिया करिए और सो जाया करिए। और आपको कैल्शियम लेना चाहिए, तीन दिन में एक कैल्शियम विद मल्टीविटामिन्स बहुत आते हैं कैप्सूल, वो लें। और ये आप कई महीने तक करेंगे तो आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।
चलिए, तो आपकी जो नखूनों की समस्या चल रही है, कुछ महीने आपको ट्रीटमेंट करना है, फिर आपके बहुत खूबसूरत नखून आएंगे। लेकिन नुस्खे वैसे ही अपना लीजिएगा जैसे हकीम साहब ने आपको बताए हैं। लिख नहीं पाए हैं तो तुरंत हेल्पलाइन नंबर पे बात कर लीजिएगा। आइए बात करते हैं अगले कॉलर से। स्वागत है आपका।
हेलो।
जी गौरी जी, आप कहाँ से बात कर रही हैं?
जी मैं अयोध्या से बोल रही हूँ मैम।
आपका सवाल?
सर मैं सर हमसे एक बार बात हुई थी हकीम साहब से, लंग्स में इन्फेक्शन था तो बताए थे, तो मैंने हमने लिखा नहीं था, तो मैम उसके लिए बता दीजिए। और दांत में काले काले पता नहीं हो गए हैं सब।
लंग्स में इन्फेक्शन है,
ठीक है। हाँ, कभी कभी देखिए बड़ा नुस्खा बताना परेशानी होती है, एक चीज़ बता दो तो आदमी याद रखता है। तो मैं आपको एक दवा बता देता हूँ, माजून आर केयर। माजून आर केयर एक चम्मच सुबह एक चम्मच शाम लें गर्म पानी के साथ, और दिन में पाँच बार गर्म पानी पिएं तो इनको फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी। भोपाल से अगले कॉलर हैं बलराम जी, स्वागत है आपका।
जी।
हेलो,
हाँ जी।
बताइए, प्रश्न करिए।
ये ये मेरा पेट में गैस बनता है मैडम।
कब से बन रही है गैस?
ये अभी साल भर होने है।
उम्र क्या है आपकी?
तिरपन साल।
ठीक है।
वो गले में वो मलगम जमता है।
हम्म जी।
ठीक है।
जी।
देखिए, नुस्खा एक है, काम उसके अनेक हैं। चाहे बलगम हो गले में, चाहे गैस बनता हो, चाहे कब्ज़ रहता हो, चाहे इन्फेक्शन रहता हो, बहुत सारे लीवर के लिए बहुत अच्छा है, किडनी के लिए भी बहुत अच्छा है। आ, समझ लें आप, लिख लें तो बहुत अच्छा है। अक्सर लोग लिखने से चूक जाते हैं, हालांकि मैं बहुत ठहर के बात करता हूँ ताकि लिखने वाला आराम से लिख ले। सौंफ लीजिए 200 ग्राम, धनिया लीजिए 200 ग्राम, मेथी दाना 200 ग्राम, आंवला सूखा हुआ 200 ग्राम और एक चीज़ आती है रसायन जैतून। रसायन जैतून को हम आसान भाषा में नमक जैतून कहते हैं। इसे एस्टेक जैतून भी इंग्लिश में कह देते हैं। ये डेढ़ सौ ग्राम लेकर इस 800 ग्राम दवाओं के साथ पाउडर बना लें और एक एक चम्मच सुबह शाम खाएँ तो आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी, हरियाणा से अगले कॉलर हैं निहाल सिंह, स्वागत है आपका।
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी कमर में दर्द रहता है मेरे।
कमर में दर्द रहता है, कब से दर्द है?
आ, कई साल से जी पंद्रह बीस साल से स्टोन भी बनता है।
उम्र क्या है आपकी?
पचपन वर्ष हो गए।
जी।
और देखिए कितना भी पुराना दर्द हो, हमने देखा कि जब हम तकरीबन बीस तीस साल से ये सेवा कर रहे हैं और बीस तीस साल पुराने मरीज़ भी फ़ोन करते हैं और जब हमें उन्हें घरेलू नुस्खे बताते हैं तो उसमें बेशतर लोगों को फ़ायदा होता है। आप भी वो नुस्खा ले लीजिए जो मैं घर घर पहुंचाता हूँ, आपके घर भी पहुंच गया तो फ़ायदा मुमकिन है। एक आता है gond siyah, इसे काला गोंद भी आसान भाषा में कहते हैं, काला गोंद या gond siyah हम कहते हैं। ये एक इंतहाई बदसूरत सा गोंद जो जायके में बहुत कड़वा और इतना कड़वा कि मेरे जीवन में कोई ऐसी कड़वी चीज़ और नहीं आई जड़ी बूटियों में, और इतना महंगा, और महंगा भी है और सस्ता भी है। महंगा इसलिए कि दस बारह हज़ार रुपये किलो आता है और सस्ता इसलिए है कि आपको सिर्फ सौ ग्राम लेना है, क्योंकि ये दस बारह सौ रुपये का आ जाएगा और ये सौ ग्राम तीन महीने चलता है तो दस बारह रुपये रोज़ की खुराक, यानी सौ दिन चलता है। आधा ग्राम सुबह लें नाश्ते के बाद, आधा ग्राम शाम को पानी के साथ, बग़ैर चर्बी के दूध के साथ, या रईस आदमी है तो जूस के साथ। असली लेना ज़रूरी है आपका। असली की पहचान मैंने बता दी, बाकी आप फ़ोन पर सर्च कर सकते हैं कंप्यूटर पर और फ़ोन पर आप नहीं कर सकते तो बच्चों से gond siyah या काला गोंद सर्च करेंगे तो आपके सामने आ जाएगा। ये असली लेना बहुत ज़रूरी है और सौ ग्राम भी अगर असली मिल गया तो इसके ख़त्म होने से पहले आपके रोग का निवारण मुमकिन है।
जी, अगले कॉलर हैं हरिद्वार से योगेश पाठक, स्वागत है आपका।
हेलो।
हाँ जी बोलिए।
हाँ, मैं ये उसकी बुआ बोल रही हूँ ना।
ठीक है।
हाँ अ, मेरा ऑपरेशन हुआ था बीच में यूट्रस का।
हम्म।
तो मतलब दो साल हो गए हैं और बीच बीच में मुझे दवाइयाँ लेते रहनी पड़ती हैं, नहीं तो मुझे बहुत ज़्यादा पसीना होता है।
हम्म। हम्म।
तो अब वो, वो मैं कै, वो कैसे होगा ठीक?
उम्र क्या है आपकी?
मेरी उम्र है पैंतालीस वर्ष, सॉरी कितनी तैंतालीस वर्ष है।
ठीक है।
पसीने ज़्यादा आते हैं।
जी, यूट्रस का ऑपरेशन हुआ था।
हम्म।
जी।
एक वो आता है gond moringa सफ़ेद, gond moringa सफ़ेद, ये सफ़ेद वाला ही ले, लाल वाला ना ले, ये लाल वाला नकली होता है। gond moringa सफ़ेद ले, सौ ग्राम भी ले लिया तो काफ़ी है आपकी बीमारी के लिए। इसको पाउडर बना लें, रॉ मटेरियल ही लें, पिसा पिसाए कोई दे तो मत लें। इसको पाउडर बना लें और आधा ग्राम रोज़ाना पानी में डालकर या नारियल पानी में मिलाकर एक बार पी लिया करें, आपकी परेशानी ठीक होना मुमकिन है।
जी, अगले कॉलर है मवाना से मोहित जी, स्वागत है आपका।
जी।
हेलो।
हेलो।
जी मोहित जी, आवाज मिल पा रही है?
जी जी नमस्कार।
जी।
आदाब साहब, थोड़ा थोड़ा ज़ोर से बोलिए मोहित भाई।
नमस्कार वैद्य जी। जी सर सर मैं मवाना से मोहित मवाना से मोहित बोल रहा हूँ सर।
हम्म।
जी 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 फरमाइए।
जी वैद्य जी मैं ये जानना चाह रहा हूँ मेरी शादी हुई है अभी दो साल पहले तो वाइफ प्रेग्नेंट है मेरी तो उसकी उल्टियाँ नहीं रुक रही किसी कीमत पे भी।
हम्म। जी।
ठीक है जी जी मैं समझ गया रोहित जी, मोहित जी।
हेलो। हाँ जी उसकी उल्टियाँ नहीं रुक रही और बहुत दवाई देने के बाद भी उल्टियाँ नहीं रुकती उसकी
हम्म।
हम्म।
और ये मतलब प्रेगनेंसी से पहले भी यही होता है उसके साथ में।
जी।
अच्छा, अभी कितने माह का वो है?
जी अब ये सर जो दो तारीख आ रही है इसमें सात महीने हो जाएँगे।
ठीक है। तो देखिए, जितनी भी हामला औरतें यानी प्रेग्नेंट औरतें हैं, वो ये समझ लें कि ये हमारे जिस्म में जो चेंज आता है, पूरा जिस्म उल्टा पलटा हो जाता है। ये औरत की ही बात है जो इसको बर्दाश्त कर पाती है, शायद मर्द नहीं भी कर पाता, इसलिए औरतों को ये काम दिया गया भगवान की ओर से। तो देखिए, पंसारी के यहाँ, पंसारी होते हैं ना गाँव में, उनके यहाँ एक वो मिलता है आलू बुखारा सूखा हुआ, याद रखें सूखा हुआ ही लें आलू बुखारा, और ये इमली जैसा होता है। तो ऐसे ही बच्चियों के लिए जिनको प्रेगनेंसी है और ये जब भी उल्टी हुआ करे एक मुंह में डाल लिया करें, उसे चूसते रहें, बहुत जल्दी ये ख़त्म होना मुमकिन है।
जी, अगले कॉलर हैं अंबाला से सुलोचना जी, स्वागत है आपका।
हाँ जी नमस्कार सर।
जी।
जी जय हिंद सर।
जय सर मैं सुलोचना शर्मा बोल रही हूँ अम्बाला से।
हम्म।
तो मेरे को ना लंग कैंसर है और फेफड़े में पानी भरा और पेन होती है लेफ्ट साइड में। तो इसके पानी पानी सुखाने की कोई दवाई बता दो या दर्द भी ना हो इसकी कोई दवाई बता दो।
हम्म, तो
और एक मैंने gond siyah मंगाया था वो ठीक नहीं मिला, अगर आपके वहाँ से मंगाती हूँ तो वो कितने का पड़ जाएगा सौ ग्राम?
ठीक, ये gond siyah तो दस बारह रुपये रोज़ की चीज़ है, जितने दिन का ले मिल जाता है, और असली नहीं मिला आपको इसलिए आप परेशान हैं। अच्छा देखिए, लंग्स में अगर पानी ज़्यादा है तो सबसे अच्छा इलाज ये है कि उसको ड्रेन कराएं, और आपने शायद करा भी लिया होगा, नहीं कराया तो ये बहुत अच्छा इलाज है। ड्रेन करने का मतलब समझ लें कि डॉक्टर पसली के रास्ते एक निडल या पाइप डालकर उसको खींच लेते हैं पूरे इन्फेक्शन को, जो गंदा पानी हो जाता है, और फिर दवाइयाँ देते हैं तो तेज़ी से काम करती हैं। और देखिए, वो पानी जिसको हो जाता है वो इंतहाई ख़तरे में रहता है, तो आप अपना इलाज छोड़ें नहीं, बिल्कुल भी ना छोड़ें डॉक्टरों का इलाज, और यूनानी साथ में ले सकते हैं। और बहुत एहतियात करिए, डॉक्टरों की सारी जो हिदायत है वो मानिए। और मेरा मशवरा ये कि ड्रेन कराएं इसको, एक तो ये, दूसरा माजून आर केयर ये इस इन्फेक्शन को में राहत देती है, लेकिन अगर हद से ज़्यादा है तो आप ड्रेन कराएं ज़रूर। अच्छा, gond siyah आप मंगा सकते हैं अगर ज़रूरत पड़े तो, असली मिलेगा, थोड़ा लेट मिल सकता है लेकिन असली मिलता है, आपको फ़ायदा मुमकिन है।
जी, तो gond siyah अगर आप मंगवाना चाहती हैं तो आप ना तुरंत हेल्पलाइन नंबर पे बात कर सकती हैं। आइए बात करते हैं अगले कॉलर से, रायसेन से हैं रामभूषण जी, स्वागत है आपका।
जी नमस्कार।
नमस्कार।
मैं रायसेन जिले से बोल रहा हूँ।
हम्म।
जो मेरे दादाजी हैं उनके मतलब हार्ट संबंधी समस्या है उन्हें।
हाँ।
तो जो भी कुछ भारी वजन उठाते हैं या भारी कुछ काम कर लेते हैं तो उनकी पसली में दर्द होता है।
उम्र क्या है उनकी?
पैंसठ वर्ष।
जी।
यहाँ देखिए, हार्ट की समस्या में पसली में दर्द नहीं होना चाहिए, बल्कि दिल के आसपास कहीं दर्द होना चाहिए। और इस उम्र में हार्ट की समस्याएं तकरीबन सब लोगों को होती हैं जो भी अपना ख्याल नहीं रखते और जानकारी नहीं रखते। हार्ट की समस्याएं दरअसल क्या हैं? दिल हमारा परेशान हो जाता है जब उसे गाढ़ा खून मिलता है, और किसी भी आदमी का या औरत का 45-50 साल में ये गाढ़ा होने ही लगता है कुदरती तौर पर। इसको पतला रखने के लिए लहसुन खूब खाना चाहिए, अदरक खूब खानी चाहिए कसरत से। <clears throat> उसके बाद <clears throat> देखिए, हार्ट ब्लॉकेज हो जाता है जिससे आदमी का सांस फूलता है, कुछ भी उठाए तो यहाँ परेशानी होती है दिल के पास, ये हो जाता है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है। इन सब के लिए एक नुस्खा मैंने तकरीबन हर प्रोग्राम में बताने की कोशिश करता हूँ कि एक नुस्खा खुद बना लें और ये हार्ट पेशेंट के लिए तोहफ़ा है, पूरी दुनिया का माना हुआ नुस्खा। इसे अरबी नुस्खा कहते हैं। देखिए, zaitun ka sirka एक लीटर लें, नींबू का रस एक लीटर निकालें अपने घर में, और अदरक का रस एक लीटर निकालें, लहसुन का रस एक लीटर निकालें, इन सबको मिला दें। अब ये तीन तीन चम्मच तीन बार खाने के बाद आप मरीज़ को पिलाया करें। ये हार्ट ब्लॉकेज से, सर्जरी से भी बचाने की ताकत रखता है। कोलेस्ट्रॉल का दुश्मन है, कितना भी हो। फालिज ज़्यादा लोगों के लिए बहुत अच्छा है, पेट के लिए बहुत अच्छा है, किडनीज़ के लिए बहुत अच्छा है, लीवर के लिए बहुत अच्छा है, और बहुत सारे मर्ज़ों में काम आता है। अगर आप वाकई दादाजी का इलाज करें तो ये नुस्खा आपने ज़रूर लिखा होगा।
जी, नोएडा से नेक्स्ट कॉलर हैं हमारे साथ राघवर दयाल जी, स्वागत है आपका।
हाँ जी नमस्कार जी।
नमस्कार।
जी मेरा सवाल है, मेरे को बंद जगह में घबराहट होती है।
हम्म। ठीक है, बंद कमरे में घबराहट होती है।
घब हाँ जी, किसी भी बंद जगह में जाएं, जैसे कि जी।
हाँ।
ठीक है,
नमस्कार जी।
जय हिंद। आ, कितनी उम्र है आपकी, आयु कितनी है?
मेरी उम्र जी सेवेंटी थ्री साल है।
ठीक है।
और देखिए, जिनको भी फेफड़े की परेशानी हो, चाहे ज़ाहिर हो या ना हो, उनको बंद जगह में, धुएं के माहौल में, डस्ट के माहौल में घबराहट होती है। तो इसके लिए आप फेफड़े की मजबूती के लिए दवा लें, फेफड़ों को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, इम्यूनिटी के लिए दवा लें, आप बहुत जल्दी अच्छे हो जाएंगे। माजून आर केयर इस ताल्लुक से बहुत अच्छी माजून है। एक एक चम्मच सुबह शाम अगर कई महीने तक खाएं तो आपकी इम्यूनिटी और फेफड़े की मजबूती मुमकिन है।